दोस्तों, अक्सर हम अपने की-बोर्ड में उसके फंक्शन कीज़ को इग्नोर कर देते हैं, जबकि ये बहुत काम की होती हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं अभिमन्यु भारद्वाज आपका स्वागत करता हूँ mybigguide स्मार्ट क्लास में। और आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं की-बोर्ड के फंक्शंस कीज़ के बहुत यूज़फुल उपयोग। तो ये वीडियो लास्ट तक देखिए, ये आपके बहुत काम आने वाला है।
तो आपके की-बोर्ड में कुल 12 फंक्शन कीज़ होती हैं और ये 12 फंक्शन कीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं। और इस वीडियो में हम जानने वाले हैं इन 12 फंक्शन कीज़ का बेहतरीन इस्तेमाल, कैसे आप अपने कंप्यूटर के की-बोर्ड का और ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं F1 की की। F1 की सभी सॉफ्टवेयर्स में हेल्प विंडो ओपन करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो यहाँ पर हमारे पास एम एस वर्ड ओपन है और हम यहाँ पर सिंपल F1 की को प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे कि एम एस वर्ड की जो हेल्प है वो ओपन हो गई है। इसी तरीके से अगर आप गूगल क्रोम ब्राउज़र में और यहाँ पर अगर आप F1 प्रेस करते हैं तो आप गूगल क्रोम के हेल्प सेंटर में पहुँच जाएंगे। लेकिन माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का हेल्प सेंटर खोलने के लिए आपको विंडोज़ बटन के साथ में F1 की को प्रेस करना होगा और माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का जो हेल्प सेंटर है वो ओपन हो जाएगा, जो भी विंडोज़ आपके सिस्टम में आपने इंस्टॉल कर रखी होगी। इसके अलावा F1 की का उपयोग जिस समय आप विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं उस समय सीमोस में एंटर करने के लिए भी किया जाता है। अब बात करते हैं F2 की की। F2 की का उपयोग किया जाता है किसी भी सिलेक्टेड फाइल को झट से रीनेम करने में। किसी भी फाइल को रीनेम करना होता है तो आप जनरली आप उस पर राइट क्लिक करते हैं, रीनेम पर जाते हैं, लेकिन कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप फाइल को सिलेक्ट कीजिए, F2 प्रेस कीजिए और झट से उसे रीनेम कर दीजिए। एक साथ भी अगर आपको सारी फाइलें रीनेम करनी है तो सभी को सिलेक्ट कर लीजिए, F2 प्रेस कीजिए और कुछ भी अगर आप वहाँ पर नाम देंगे और एंटर करेंगे तो सारी फाइलें एक साथ में रीनेम हो जाएंगी। F2 की का एम एस Excel में बहुत ही ज़बरदस्त इस्तेमाल है। अगर आपको पहले से टाइप की हुई किसी सेल में उसके पीछे कुछ टाइप करना है तो आप F2 की प्रेस करके ही टाइप कीजिए। यहाँ पर आप देखिए दोनों सेलों में mybigguide लिखा हुआ है। पहले सेल में हम my big guide के पीछे डॉट कॉम और लगाना चाहते हैं, तो अगर हम बिना F2 की प्रेस किए यहाँ पर डॉट कॉम लगाते हैं तो आप देखेंगे mybigguide हट गया है और केवल डॉट कॉम आपको डिस्प्ले हो रहा है। लेकिन अगर आप दूसरे सेल में पहले F2 की प्रेस करेंगे और फिर डॉट कॉम लगाएंगे तो आप देखेंगे वहाँ पर वो जो टेक्स्ट है उसके पीछे आ गया है। इसके अलावा एम एस वर्ड और Excel में अगर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट ओपन करना है तो सिर्फ आप ऑल्ट और कंट्रोल के साथ F2 को प्रेस कीजिए और आप देखेंगे यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट विंडो है वो ओपन हो जाएगी और आप वहाँ से कोई भी डॉक्यूमेंट ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहे एम एस वर्ड इस्तेमाल करते हो या Excel इस्तेमाल करते हो, कंट्रोल के साथ में अगर आप F2 प्रेस करेंगे तो आप सीधे सीधे प्रिंट प्रीव्यू विंडो पर पहुंच जाएंगे और यहाँ से आप प्रिंट प्रीव्यू देख पाएंगे। अब बात करते हैं F3 function की की। तो सबसे पहले F3 का यूज़ कर लेते हैं एम एस वर्ड में। यहाँ पर केस चेंज करने के लिए F3 का इस्तेमाल किया जाता है। किसी भी पैराग्राफ को या लाइन को सेलेक्ट कीजिए, शिफ्ट के साथ में F3 प्रेस कीजिए और देखिए यहाँ पर आप F3 के इस्तेमाल से अपने किसी भी लाइन या लेटर का केस चेंज कर सकते हैं, उसे कैपिटल में, स्मॉल में, बड़े आराम से बदल सकते हैं। अगर आप विंडोज़ में कहीं भी F3 प्रेस करते हैं तो आप विंडोज़ के अंदर सारी फाइलों को बड़े आराम से सर्च करा सकते हैं। आप देखेंगे यहाँ कॉर्नर में सर्च बॉक्स में आपका जो कर्सर है वो आ गया है, बस आपको कुछ भी टाइप करना है और वो जो सर्च है वो शुरू हो जाएगी। इसी तरह से अगर आपको इंटरनेट के किसी पेज पर कुछ सर्च कराना है तो आप F3 प्रेस कीजिए और यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बॉक्स दिखाई दे जाएगा। बस आपको कोई भी शब्द टाइप करना है और यहाँ पर आप देखेंगे वो शब्द कितनी बार इस पेज में इस्तेमाल किया गया उसकी संख्या यहाँ पर आ जाएगी। इन दोनों बटन्स की सहायता से आप उन सभी शब्दों पर सीधे सीधे पहुँच सकते हैं। आप देखेंगे वो जो लेटर आप ऊपर टाइप करेंगे वो यहाँ पर हाईलाइट होने लग जाएंगे। अब बात करते हैं F4 function की की। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट का एज इंटरनेट ब्राउज़र इस्तेमाल कर रहे हैं तो F4 function की से आप सीधे सीधे अपने एड्रेस बार में पहुँच सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपने विंडोज़ एक्सप्लोरर में हैं, वहाँ भी F4 function की आपको आपके एड्रेस बार में ले जाती है और यहाँ पर आप कोई भी पाथ बड़े आराम से टाइप कर सकते हैं और वहाँ पहुँच सकते हैं। अगर आप ऑल्ट के साथ में F4 function की का इस्तेमाल करते हैं तो आप बिना क्लोज़ किए विंडोज़ को F4 की से क्लोज़ कर सकते हैं। अगर आपकी कोई भी विंडोज़ एक्टिवेट नहीं है और आप अपने सिस्टम को शट डाउन करना चाहते हैं तो फिर दोबारा से ऑल्ट के साथ F4 की को प्रेस कीजिए और आपके सामने एक शट डाउन डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ से आप शट डाउन, हाइबरनेट, स्लीप कोई भी ऑप्शन इस्तेमाल करके सीधे यहाँ से शट डाउन कर सकते हैं बिना स्टार्ट मेन्यू पर जाए। अब बात करते हैं F5 function की की। इसका इस्तेमाल विंडोज़ में और इंटरनेट पर रिफ़्रेश करने के लिए किया जाता है। अगर आप किसी भी पेज को रिफ़्रेश या रीलोड करना चाहते हैं तो सिंपल आप F5 को प्रेस कीजिए और कोई भी पेज आपका रिफ़्रेश हो जाएगा। इसी तरीके से विंडोज़ में जब आप रिफ़्रेश करते हैं आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ F5 प्रेस करना है और आप रिफ़्रेश कर पाएंगे। एम एस वर्ड में F5 प्रेस करने पर फाइंड, रिप्लेस और गो टू का डायलॉग बॉक्स ओपन होता है और इसी तरीके से अगर आप पावर पॉइंट इस्तेमाल करते हैं तो F5 प्रेस करने पर वहाँ पर स्लाइड शो रन करने लगता है। अब बात करते हैं F6 function की की। अगर आप गूगल क्रोम या मोजिला फायरफॉक्स इस्तेमाल करते हैं और आपको जाना है इनके एड्रेस बार में तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं F6 function की को और आप सीधे सीधे एड्रेस बार में जा सकते हैं। इसके अलावा मान लीजिए आपने एम एस वर्ड की दो फाइलें एक साथ ओपन कर रखी हैं और आपको दोनों फाइलों को एक एक करके देखना है तो आप इस्तेमाल करेंगे कंट्रोल और शिफ्ट के साथ में F6 की को और आप दोनों फाइलों को एक एक करके देख पाएंगे कुछ इस तरीके से। और इसी तरीके से एम एस Excel में भी अगर आपने दो फाइलें ओपन कर रखी हैं तो कंट्रोल शिफ्ट और F6 की सहायता से आप दोनों फाइलों को देख पाएंगे। अब बात करते हैं F7 की की। तो अगर आप एम एस वर्ड इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पर स्पेलिंग चेक करने के लिए F7 की का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा अगर आप एम एस वर्ड में इंग्लिश में टाइप करते हैं और अपने किसी भी शब्द के लिए रिलेटेड शब्द खोज रहे हैं, जैसे यहाँ पर बिल्डिंग लिखा हुआ है और बिल्डिंग के रिलेटेड कुछ हम और शब्द खोजना चाहते हैं तो शिफ्ट के साथ में F7 की को प्रेस कीजिए और आप यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर रिसर्च बॉक्स खुल जाएगा और बिल्डिंग से रिलेटेड वर्ड्स आपको यहाँ पर दिख जाएंगे, जैसे structure, construction, house, shop, build इत्यादि।
इसके अलावा F8 function की का इस्तेमाल किया जाता है। विंडोज़ को जब आप इंस्टॉल करते हैं उस समय वहाँ पर बूट कराने के लिए F8 function की का इस्तेमाल करते हैं। अब बात करते हैं F9 की की। F9 की का इस्तेमाल किया जाता है एम एस वर्ड की किसी भी फाइल को रिफ्रेश करने के लिए। कैसे किया जाता है ये मैं आपको बता देता हूँ। एम एस वर्ड में सम फार्मूला मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर से बता देता हूँ। यहाँ पर पाँच और तीन को आपको जोड़ना है या और भी कोई संख्या लिखी हो उसको जोड़ना है तो आप टेबल के सबसे नीचे वाले सेल में जाइए, यहाँ पर आप लेआउट पर जाइए, कॉर्नर में आपको फार्मूला का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको फार्मूला पहले से लगा हुआ मिलेगा सम एबव का, इसे यहाँ से ओके कर दीजिए। अब आप देखेंगे ये सम तो हो चुका है, लेकिन अगली बार जब हम यहाँ पे कोई चेंजेस कर देते हैं, जैसे पाँच की जगह चार कर देते हैं, तो ये ऑटो रिफ्रेश नहीं होता है। यहाँ पर F9 का यूज़ किया जाता है इस फार्मूले को रिफ्रेश करने के लिए। वो कैसे करते हैं, आप नीचे वाले जो आठ लिखा है उसको सेलेक्ट कीजिए कुछ इस तरीके से और सिर्फ F9 press कीजिए, तो आप देखेंगे जो फार्मूला है वो रिफ्रेश हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं F10 की। F10 अगर आप प्रेस करते हैं किसी भी सॉफ्टवेयर में तो आप उसका मेन्यू बार ओपन कर सकते हैं। तो इस समय आप देख रहे हैं हमारे पास गूगल क्रोम ब्राउज़र यहाँ पर ओपन है और इसका अगर मेन्यू बार हमें ओपन करना है तो हम सिर्फ F10 press करेंगे तो, तो आप देखेंगे मेन्यू बार हाईलाइट हो जाएगा और डाउन एरो की की मदद से हम इसका मेन्यू बार ओपन कर पाएंगे। अगर आप एम एस वर्ड या Excel में काम कर रहे हैं और आप F10 press करते हैं तो वहाँ पर F10 press करते ही आपके जो भी रिबन है या मेन्यू है उनके ऊपर कुछ लेटर्स हाईलाइट हो जाएंगे और की-बोर्ड से उन लेटर्स को प्रेस करने पर वो मेन्यू या रिबन में से वो टैब ओपन हो जाएगा। अब देखिए, अब यहाँ पर आप देखेंगे जो ऑफिस बटन है उस पर एफ लेटर हाईलाइट है और अगर हम एफ प्रेस करते हैं तो जो मेन्यू बार है वो ओपन हो गया है। इसी तरीके से आप देखेंगे यहाँ पर जो रिव्यू टैब है या व्यू टैब है उन पर भी लेटर हाईलाइट्स हैं। इंसर्ट टैब पर एन लेटर हाईलाइट है और अगर हम एन प्रेस करेंगे तो जो इंसर्ट का जो पूरा रिबन है वो ओपन हो जाएगा और वहाँ भी आपको कुछ लेटर्स दिखाई दे रहे होंगे, जैसे पिक्चर के लिए पी और टेबल के लिए टी, और टी प्रेस करने पर आप बड़े आराम से टेबल को ओपन कर पाएंगे और आप देखेंगे टेबल में भी कुछ लेटर्स हाईलाइट हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप F10 की के इस्तेमाल से अपने एम एस वर्ड या Excel में भी बड़े आराम से काम कर सकते हैं। अब बात करते हैं F11 function की की। ज़्यादातर ब्राउज़र में हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर हम कोई वीडियो देखते हैं, सिंपल हम F11 press करते हैं तो आप देखेंगे जो ब्राउज़र में ऊपर ऑप्शन आ रहे थे जैसे कि एड्रेस बार और भी कई सारी चीज़ें हैं वो वहाँ से चली गई हैं और दोबारा F11 press करने पर हम पुरानी वाली स्थिति पर आ जाते हैं। लेकिन अगर आप एम एस Excel इस्तेमाल कर रहे हैं और आप झट से चार्ट बनाना चाहते हैं किसी भी टेबल का, तो आप सिंपल टेबल को सेलेक्ट कीजिए और F11 की को प्रेस कीजिए। एक सेकेंड के अंदर आप उस टेबल का चार्ट बना पाएंगे। अब बात करते हैं F12 की की, और ये भी बहुत सारे फीचर्स लिए हुए हैं। अगर आप सिंपल F12 press करते हैं अपने एम एस Excel या वर्ड में तो आप यहाँ पर देखेंगे अगर आपने फाइल सेव नहीं की है तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा सेव का ऑप्शन। और अगर आप कंट्रोल के साथ में एम एस वर्ड में F12 press करते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा नई फाइल ओपन करने का ऑप्शन। और अगर आप एम एस वर्ड और Excel में शिफ्ट और कंट्रोल के साथ में F12 को प्रेस करते हैं तो आ जाएगा प्रिंट का ऑप्शन, जिसके लिए आपको फाइल मेन्यू में जाना पड़ता है।
आशा है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। साथ ही इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारी वेबसाइट mybigguide dot com को देखना ना भूलिए, क्योंकि आपको वहाँ पर मिलने वाले हैं ढेर सारे कंप्यूटर से रिलेटेड टिप्स और ट्रिक्स। हम हमेशा आपके लिए ऐसे वीडियो लेकर आते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।